ध्रुव का वन गमन तथा मरीचिकादि ऋषियों से भेंट। श्री पराशर जी कहने लगे, हे मैत्रेय, मैंने तुमसे स्वयंभू मनु की प्रिय व्रत तथा उत्तानपाद नाम से दो शक्तिशाली धर्मज्ञ पुत्रों के संबंध में संकेत किया था। हे द्विज, उनमें से उत्तानपाद की पत्नी सुरुचि से उत्तम नाम का बेटा हुआ, जो पिता का अत्यंत लाडला था। सुरुचि को उत्तानपाद अत्यंत प्रेम करता था। राजा अपनी सुनीति नामक राजा महिषी से विशेष प्यार नहीं करता था। उस महिषी द्वारा उसके पुत्र ध्रुव ने जन्म लिया। एक दिन ध्रुव ने राज सिंहासन पर बैठे हुए अपने पिता की गोद में अपने भाई उत्तम को देखा और उसकी इच्छा भी उसकी तरह अपने पिता की गोद में बैठने की हुई, पर राजा ने अपनी प्रेमिका सुरुचि के सामने बेटे ध्रुव को अपनी गोद में नहीं उठाया। अपनी सौत सुनीति के पुत्र को राजा की गोद में बैठने के लिए लालित देखकर सुरुचि ने इस तरह कहने लगी, रे मुन्ना, मेरे गर्भ से उत्पन्न हुए बिना दूसरी स्त्री का बेटा होकर तू बेकार क्यों गोद में बैठने की इच्छा रखता है? तुझ में विवेक नहीं है, इसी कारण ऐसी अलभ्य और उत्तम वस्तु में मैं बैठने की लालसा कर रहा है। यह तो ठीक है कि तू भी इन्हीं का पुत्र है, लेकिन मैंने तो तुझे अपने पेट में नौ मास नहीं रखा। संपूर्ण चक्रवर्ती राजाओं का आश्रय स्वरूप यह सिंहासन तो मेरे ही बेटे के योग्य है। तू बेकार क्यों अपने मन को क्लेश पहुंचाता है? मेरे बेटे के समान तुझको व्यर्थ ही इतनी ऊंची लालसा क्यों होती है? क्या तुझे नहीं ज्ञात कि तेरा जन्म सुनीति के द्वारा हुआ है? विमाता का ऐसा वचन सुनने के पश्चात बालक रूठकर पिता के पास से अपनी माँ के महल को चल पड़ा। हे मैत्रेय, जिसके होंठ कुछ कुछ कांपते थे, ऐसे अपने बेटे को गुस्से से भरा देखकर सुनीति ने उसे अपनी गोद में उठा लिया और पूछने लगी, हे पुत्र, तू क्यों कुपित है? किसने तेरा अनादर किया है? तेरा अपमान करके कौन तेरे पिता का अपमान कर रहा है? श्री पराशर जी बोले, यह सब पूछने पर ध्रुव ने वे सब बातें माता से कह दी जो पिता के सामने उसकी घमंडी विमाता ने कही थी। ध्रुव को सशक्ता निहार कर सुनीति अति दुखित हुई और कहने लगी, हे पुत्र, सुरुचि ने तेरे लिए उचित कहा है। जरूर ही तू भाग्यहीन और पुण्यवानों से अपने विपक्षी ऐसा नहीं कह सकते, पर वह तुझे संताप कर करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तूने अपने पूर्व जन्म में जो कुछ किया है उसको कौन मिटा सकता है, और जो पुण्य तूने नहीं किया उसे कौन तुझे इस जन्म में दे सकता है। अतः तुझे अपनी विमाता के शब्दों पर शोक और क्रोध प्रकट नहीं करना चाहिए। जिसका पूर्व जन्म का पुण्य होता है उसी को राज सिंहासन, छत्र तथा उत्तम घोड़े तथा हाथी प्राप्त होते हैं। यह समझकर तू सब्र कर। दूसरे जन्मों में किए गए पुण्य कर्मों के कारण ही सुरुचि में राजा प्रीति रखते हैं तथा मेरे पुण्यहीन होने के कारण मुझे जैसे नारी को केवल भार्या अर्थात भरण करने योग्य ही कहा जाता है, उसी तरह उसका बेटा उत्तम भी बहुत पुण्य पुंज संपन्न है तथा बेटा तू ध्रुव ते मेरी तरह ही अल्प पुण्य पैदा हुआ है। तथापि हे पुत्र, तुझको दुखित नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिस आदमी को जितना मिलता है वह अपनी उतनी ही पूंजी से संतुष्ट रहता है। और अगर सुरुचि के वचनों द्वारा तुझे अत्यंत क्लेश उत्पन्न हुआ है, तू सर्व फलों के देने वाले पुण्य को संग्रह करने का यत्न कर। तू पुण्य आत्मा, सुशील, प्रेमी तथा संपूर्ण प्राणियों का उपकार करने वाला बन, क्योंकि जिस प्रकार नीची धरती की तरफ ढलता हुआ जल स्वयं ही सिमट जाता है, उसी प्रकार सत्पात्र मनुष्य के पास स्वतः ही संपूर्ण संपत्तियां एकत्रित हो जाती हैं। ध्रुव कहने लगा, हे माता जी, आपने मेरे मन को शांत करने के लिए मुझे जो उपदेश दिया है, यद्यपि वे वाक्य व्यंग्य पूर्वक कहे हैं, किंतु मेरे हृदय को नहीं भेदते। अतः मैं तो अब भी वही यत्न करूंगा जिससे समस्त लोकों में श्रेष्ठ पद पा राजा की प्रेमिका तो जरूर सुरुचि ही है, और मैं मैंने अपने पेट से जन्म भी नहीं दिया। तथापि हे माता, अपने गर्भ में बड़े हुए मेरे प्रभाव भी आप देखना। उत्तम जिसको सुरुचि ने जन्म दिया है, मेरे भाई हैं। पिता द्वारा प्रदत्त राज सिंहासन वही पाए। ईश्वर करे ऐसा ही हो। हे माता, मैं दूसरों के लिए हुए पद को प्राप्त करने का इच्छुक नहीं हूँ। मैं तो अपने परिश्रम से ही उस पद की इच्छा करता हूँ जिसको पिता ने भी नहीं पाया। श्री पराशर जी कहने लगे, अपनी माता से ऐसे वचन कहकर ध्रुव महल से निकल पड़ा तथा फिर नगर से बाहर आकर उपवन में जा पहुंचा। वहां ध्रुव ने पहले से आए सात मुनीश्वरों को कृष्ण मृग चर्म से बिछोने से आसनों पर युक्त आसीन देख ध्रुव ने सबको नमस्कार किया और अभिवादन करके बोला, हे महात्मन, मैं सुनीति से पैदा हुआ राजा उत्तानपाद का पुत्र हूँ। आत्मग्लानि के कारण मैं यहाँ आपके पास आया हूँ। महात्मा बोले, अभी तो तू चार पांच साल का ही बच्चा है, अभी तेरे निर्वेद का कोई कारण दृष्टि गोचर नहीं होता। तुझे कोई चिंता भी नहीं है क्योंकि अभी तेरा पिता जीवित है तथा हे बच्चे, ऐसा भी नहीं लगता कि तुझे मेरी कोई इष्ट वस्तु खो गई तथा हमें तेरी देह में भी कोई व्याधि नहीं दिखाई पड़ती। फिर तेरी गलाने का क्या कारण है तो कह। श्री पराशर जी ने कहा, तुम ध्रुव से सुरुचि ने जो कहा था वह सब बातें अपने ऋषियों को बतला दी। उसे सुनकर महात्मा परस्पर यह बातें सुनकर बातें करने लगे। अहो शास्त्र तेज कितना प्रबल है, जिसने फल स्वरूप बच्चे में भी अक्षमा है कि अपनी माता की वाणी उसके मन में से दूर नहीं हो पाती। बच्चे, इस दुख के कारण तूने जो करने का फैसला किया है उसे हमसे कह, और है अतुलित तेजस्वी बालक, यह भी कह कि हम तेरी क्या सहायता करें, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि तू हमसे कुछ कहना चाहता है। ध्रुव बोले, महात्मन, मैं ना तो धन चाहता हूँ और न राज्य, मैं तो केवल वही जगह चाहता हूँ जिसको पहले कभी किसी ने नहीं भोगा हो। हे मुनियों, मैं श्रेष्ठ, आपकी यही कृपा होगी कि आप मुझसे यह बतलाने का कष्ट करें कि क्या करने पर वह सबसे अग्रण्य स्थान मुझे मिल सकता है और यही आपकी सहायता हो। मरीचि जी कहने लगे, हे राजकुमार, बिना श्री गोविंद श्री आराधना के मानव मात्र को स्थान प्राप्त नहीं हो सकता, इसलिए तू श्री नारायण को आराध्य। अत्रि जी कहने लगे, मैं तुमसे यह सत्य कहता हूँ कि वे परम पुरुष जनार्दन जिससे संतुष्ट होते हैं उसी को वह मुक्तिदाता अक्षय पद प्राप्त होता है। श्री अंगिरा जी कहने लगी, अगर तू उस पद को प्राप्त करना चाहता है तो उस गोविंद को भी की आराधना कर। पुलस्त्य जी कहने लगे, उस श्री हरि की आराधना से मानव अति दुर्लभ मोह प्राप्त को पाता है, जो पर ब्रह्मा परम धाम तथा परम स्वरूप है। पुलह जी कहने लगे, हे सुब्रत, उन्हीं यज्ञपति विष्णु भगवान को आराध जिनकी आराधना द्वारा इंद्र ने अपना इंद्र पद पाया था। श्री ऋतु जी बोले, उन जनार्दन के संतुष्ट होने पर जो परम पुरुष यज्ञ पुरुष यज्ञ युगेश्वर है, ऐसी कौन सी चीज है जो प्राप्त नहीं की जा सकती। श्री वशिष्ठ जी कहने लगे, वत्स वत्स श्री नारायण की आराधना द्वारा तुम अपने मन में जो चाहोगे वही पालोगे। फिर त्रिलोकी के उत्तम स्थान की ही तो बात ही कुछ नहीं है। ध्रुव बोला, हे महर्षियों, आपने मुझे अपने आराध्य देव से परिचित करा दिया। अब यह बतलाइए कि उस महापुरुष श्री नारायण की मुझे किस प्रकार आराधना करनी होगी। समस्त ऋषिगण कहने लगे, हे राजपुत्र, हम तुझको यह बात बतलाते हैं कि श्री विष्णु की आराधना में तत्पर पुरुषों को किस प्रकार उपासना करनी चाहिए। तू ध्यान से चित्त को समस्त विषयों से हटा ले और अपने मन को उसी परम पिता में स्थिर कर। हे राजपुत्र, इस तरह एक चित्त होकर तन्मय भाव द्वारा उसको ओम हिरण्य गर्भ पुरुषाय प्रधान और अव्यक्त रूप शुद्ध ज्ञान स्वरूप वसुदेव को प्रणाम है। हिरण्य गर्भ पुरुष प्रधान व्यक्ति रूपण ओम नमो वासुदेवाय शुद्ध ज्ञान स्वरूपणे। इस मंत्र का आदिकाल में तेरे पिता महाभगवान स्वयंभुव ने जप किया था। तभी उनसे प्रसन्न हो जनार्दन भगवान ने उनको त्रिलोक में मनवांछित दुर्लभ सिद्धि प्रदान की थी। उसी तरह तू भी ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का लगातार जप करके श्री गोविंद को संतुष्ट कर। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।